हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम Evs 2 का फोर्थ चैप्टर जिसका नाम है Evolution, ये हम करने वाले हैं। ये मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा hindi में, ठीक है। और इसका जो क्वेश्चन आंसर है ना, आप, अ, जो पांचवी क्लास का प्लेलिस्ट है उसमें जाओ, वहां पे मिल जाएंगे, ठीक है। पहले आपको इंग्लिश करेगा, hindi करेगा, मराठी करेगा, उसके नीचे ईवीएस 1, उसके बाद ईवीएस 2 मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में नीचे नीचे आप जाओगे ना, वहां पे रहेगा, ओके। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिए, अगर आप नहीं देखे हो तो देख लो। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। चलो अभी स्टार्ट करते हैं। क्या है देखो Evolution. Evolution मतलब क्या होता है बच्चों, आप बोल सकते हो अ, बदलाव, आप बोल सकते हो, या तो आप विकास बोल सकते हो। मतलब कि जैसे मैं आपको उदाहरण देता हूँ, इस Evolution का मतलब हमें इस चैप्टर में क्या बताया गया है, मतलब कि आपने सुना होगा क्या बोलते हैं, पहले इंसान लोग बंदर थे, बंदर से फिर इंसान बने हैं, तो ये एक Evolution हुआ है, हमारे, हमारे अंदर बदलाव हुआ है, तो उसी को Evolution बोलते हैं, ओके। इसमें देखो हम डायनासोर ये सब के बारे में पढ़ने वाले हैं और अलग-अलग जानवर जो है उसके बारे में पढ़ेंगे, और जो जानवर, अ, मतलब विलुप्त हो गए हैं उनके बारे में पढ़ने वाले हैं। देखो अगर आपको डायनासोर के बारे में और जानना है ना तो जानना है ना तो एक जुरासिक पार्क करके एक मूवी है, वो पूरे डायनासोर के ऊपर है। वहां पे आप देखोगे ना, आपको अलग-अलग डायनासोरों के बारे में मालूम पड़ेगा, ओके, डायनासोर्स के बारे में मालूम पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे आपको पहले हम क्या चैप्टर के अंदर हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं वो आपको बताया। क्या है देखो, the concept of Evolution, मतलब कि Evolution का कंसेप्ट, हम Evolution के बारे में जो विकास जो बदलाव है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। उसके बाद क्या पढ़ेंगे, the stages of evolution of animals, मतलब कि जो जानवरों के अंदर बदलाव हुआ है उसके हम पड़ाव को पढ़ेंगे कि कैसे कैसे उनके अंदर बदलाव आया धीरे धीरे, उसको हम पढ़ेंगे। एप्स, एप्स के बारे में हम पढ़ेंगे। एप्स जो है ना बच्चों, ये इंसान जब बोलते हैं ना पहले हम बंदर थे, तो वो ही ये वो एक रूप है एप का। जब हम इंसान जो थे वो बंदर के रूप में थे, उसे हम एप बोलते हैं, ओके। जिसका अगर आप फोटो आपको दिखाया जाए, ये देखो कुछ इस तरीके से दिखते थे, ओके, एप जो थे। चलो अभी देखते हैं यहाँ पे हमें क्या और क्या दिया गया है। यहाँ पे देखो आपको the concept of Evolution, पहले हम Evolution का जो कंसेप्ट है, जो बदलाव हम, अ, होता है जानवरों और इंसानों के अंदर पहले के समय से अब तक, उसका हम कंसेप्ट पढ़ने वाले हैं, उसके बारे में पढ़ने वाले हैं, ओके। पहले क्या है देखो, the word evolution is generally understood to mean gradual and continuous change. देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो शब्द Evolution है ना, उसका मतलब क्या होता है कि धीरे-धीरे और लगातार बदलाव होना, ठीक है। Evolution in the plants and animal world can be explained in the following manner. देखो क्या बोल रहे हैं कि जो पेड़ पौधे और जानवरों में जो Evolution हुआ है, जो बदलाव हुआ है, उसे हम इस तरीके से बता सकते हैं, समझा सकते हैं। किस तरीके से देखो, in the process of survival by adapting the environmental changes, certain internal physical changes occur in some animals of species.
क्या बोल रहे बच्चों कि जैसे जैसे वातावरण बदलता है तो वो उस वातावरण में जीवित रहने के लिए जो जानवर और जो जानवर रहते हैं उनकी बॉडी में, उनके शरीर में कुछ बदलाव आते हैं, उनके शरीर के अंदर और शरीर के बाहर, तो उसको हम बोलते हैं evolution. Okay, over a period of time these internal changes become inherited characteristics seen in the in all following generations. और देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं अभी कि ये जो भी बदला, जो मतलब कुछ समय बाद जो ये भी बदलाव होते हैं ना, जो जानवरों के अंदर, उनके शरीर के अंदर या शरीर के बाहर, वो उनके आगे की भी पीढ़ी को मिलते जाते हैं। ओके, अब आगे क्या है देखो, thus a new species with characteristic different from the original may be created. और क्या बोले तो इस कारण क्या होता है, एक प्रजाति बनती है जो अपनी असली प्रजाति से थोड़ी अलग रहती है। जैसे कि क्या बोलते हैं, हम इंसान लोग पहले बंदर थे, ठीक है, तो देखो हमारे पास पैर है, हाथ है, जैसे बंदर को रहता है, लेकिन हमारे पास पूंछ ये सब नहीं है। तो देखो हम अलग प्रजाति बन गए हैं अपने असली वाले प्रजाति से, ठीक है। आगे क्या है अभी देखो, स-, such a species is usually more evolved than the original world. क्या बोले कि ऐसी जो प्रजाति होती है ना, वो अपने असली प्रजाति से ज्यादा इवॉल्व, ज्यादा विकसित होती है। ओके, अब देखो अगर आप देखोगे इंसान को पहले बंदर बोलते थे, तो देखो बंदरों के पास तो कम दिमाग होता है, लेकिन हम इवॉल्व होके इंसान बन गए तो हमारे पास ज्यादा दिमाग है, हम ज्यादा अच्छे से सोच सकते हैं, काम कर सकते हैं, ओके, दिमाग लगा के, तो वही बोला है। आगे क्या है, sometimes the original species die out और बिकम्स एक्सटिंक्ट। क्या बोल रहे हैं कि कभी-कभी क्या होता है, जो असली जो प्रजाति रहती है ना वो मर जाती है या तो वो विलुप्त हो जाती है, मतलब एकदम से गायब हो जाती है। Sometimes more than one species evolve from the original one. क्या बोल रहे हैं कि कभी-कभी क्या होता है, जो एक, जो एक प्रजाति रहती है ना उससे विकसित होकर कई प्रजातियां बन जाती हैं। The first scientist to give us a systematic explanation of the concept of evolution was Charles Darwin. क्या बोल रहे हैं कि पहले वैज्ञानिक जिन्होंने हमें Evolution मतलब विकास, जो बदलाव के बारे में हमें समझाया था, तो उनका नाम था चार्ल्स डार्विन, ठीक है। ये बच्चों एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने, अ, Evolution के बारे में समझाया था, मतलब कि, कि जैसे जैसे वातावरण चेंज होता है ना, तो जो जानवर रहते हैं, जो एनिमल रहते हैं, वो अपने आप को अपने शरीर में बदलाव करते हैं। अगर वो नहीं कर पाते हैं तो जो, वो मर जाते हैं, और जो कर पाता है अपने अंदर बदलाव वही, अ, वातावरण के साथ जी पाता है। ओके, आगे क्या है देखो अभी आपको, species which are capable of adapting to environmental changes are able to survive. क्या बोले कि जो जो प्रजाति वातावरण के साथ अपने आप में बदलाव किए वो जिंदा रही। The ones that can not do so become extinct in the process of evolution. और क्या बोल रहे हैं कि और जो प्रजातियां अपने आप में बदलाव नहीं कर पाई वो मर गई या तो वो एकदम से गायब हो गई, ठीक है, क्योंकि बदलाव जरूरी था।
अब आगे क्या है, अभी देखो बच्चों मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। अभी आप देखोगे बर्फीली जगह जो रहती है वहाँ के जो जानवर रहते हैं उनके देखो शरीर पे कितने सारे बाल रहते हैं। अगर वही कम बाल वाला कोई जानवर वहाँ पे रहेगा तो वो जी नहीं पाएगा, वो मर जाएगा ठंड से, ठीक है। उनके जो शरीर पे जो बाल रहते हैं ना वो उनको बचाते हैं। अभी इंसान लोग रहते हैं तो इंसान लोग अपना दिमाग लगा के ढेर सारे कपड़े ओढ़ लेते हैं, कपड़े पहन लेते हैं, तो उनको कुछ नहीं होता है। लेकिन जानवर अगर बिना उसके रहेंगे तो वो मर सकते हैं वहाँ पे। तो इसलिए Evolution जरूरी होता है। ओके, आगे क्या है देखो, In ancient times there were many species of a type of animal called dinosaur. क्या बोल रहे हैं कि पुराने समय में एक प्रजाति थी एक तरीके की जिसका नाम था डायनासोर। ये देखो ये सारी प्रजाति है डायनासोर की, मैंने आपको बताया था ना। देखो यहाँ पे लिखा है वेरियस स्पीशीज ऑफ डायनासोर, मतलब कि अलग-अलग डायनासोर की प्रजाति। तो अगर आप ये देखना चाहते हो ना, आप जुरासिक पार्क देखो, उसमें अच्छे से बताया है। ओके, आगे क्या है देखो अभी आपको, Di-, dinos in Greek means terrible and saurus means lizard और रेप्टाइल। देखो क्या बोल रहे हैं कि जो डायनोज है ना, इसका ग्रीक में मतलब होता है कि टेरिबल, मतलब बहुत ही खतरनाक, और सॉरस का मतलब होता है लिजर्ड, मतलब छिपकली, मतलब क्या बहुत ही खतरनाक छिपकली, या तो हम उसको रेप्टाइल भी बोल सकते हैं। इसके लिए इनका नाम डायनासोर दिया गया है क्योंकि वे थोड़ा छिपकली जैसे दिखते थे ना, इसके लिए। आगे क्या है, dinosaur means a terrible lizard. तो देखो क्या बोल रहे हैं कि डायनासोर का मतलब क्या होता है, एक बहुत ही खतरनाक छिपकली। ओके, इसको ये नाम दिया गया था ग्रीक में। आगे देखते हैं क्या है अभी आपको। यहाँ पे देखो क्या है, some of these dinosaurs were enormous in size. क्या बोले, कुछ ये जो डायनासोर होते थे ना, ये आकार में बहुत ही ज्यादा बड़े होते थे। ये उस टाइम के जो जमीन पे रहने वाले ना सबसे बड़े जीव थे डायनासोर, हाथी ये सबसे बड़े रहते थे। Okay, it appears that these species of enormous dinosaur suddenly became extinct. क्या बोल रहे हैं कि ये मालूम पड़ता है कि जो प्रजाति थी ना डायनासोर की, ये अचानक विलुप्त हो गई। ये कैसे हुई थी बच्चों? ये एक उल्का पिंड, एक एस्ट्रॉइड आया था जो हमारी पृथ्वी से टकराया था, तो उस कारण ये सारे डायनासोर मर गए थे। एक ब्लास्ट हुआ था पृथ्वी पे बहुत बड़ा। ये इंसानों से, आ, पृथ्वी पर इंसानों के आने से पहले की बात है। ओके, आगे क्या है देखो, some sudden natural disaster और environmental change is believed to be responsible for their extinction. क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि कुछ प्राकृतिक जो, अ, प्राकृतिक जो डिजास्टर होता है और या तो जो वातावरण में बदलाव होता है उसके कारण इन, ये विलुप्त हुए थे, ये एक्सटिंक्ट हुए थे। आगे क्या है देखो, fossil of dinosaur with wings have been discovered. क्या बोल रहे हैं कि जो डायनासोर की हड्डियाँ रहती है ना, वो, अ, उनके पंख के साथ मिली है। अम, देखो जमीन के अंदर जब भी खुदाई होती है ना तो डायनासोर की हड्डियाँ मिलती है। देखो एक ऐसे डायनासोर की और देखो एक और है, देखो ये वाला डायनासोर जिसके पंख रहते हैं, ये सारी हड्डियाँ मिली है बोल रहे हैं जमीन के अंदर खुदाई करते समय। देखो यहाँ पे लिखा है स्केलेटन ऑफ अ डायनासोर, मतलब कि स्केलेटन मतलब हड्डी। देखो क्या बोल रहे हैं, डायनासोर की हड्डी है ये, ये। और यहाँ पे देखो इसके बारे में क्या है, a reconstructed picture of a dinosaur with wings.
रिकंस्ट्रक्शन मतलब वापस बनाया, बनाना, पिक्चर मतलब तस्वीर, विंग मतलब पंख। क्या बोल रहे हैं, एक डायनासोर की तस्वीर बनाई गई है वापस पंखों के साथ, जैसा हमें हड्डी मिली थी उसके हिसाब से। ओके, आगे भी देखो क्या है आपको, अ, यहाँ पे देखो, it is believed that some species of two legged and winged dinosaur evolve into birds. क्या बोल रहे हैं कि ये माना जाता है कि जो प्रजाति है डायनासोर की वो दो पैरों वाले जानवर में या तो कोई छोटे जो पंखों वाली चिड़िया रहती है ना उसमें वे वो इवॉल्व हो गई है, उसमें विकसित हो गई है। जैसे इंसानों को माना जाता है पहले म-, मंकी थे, पहले बंदर थे, इंसान बने। वैसे क्या बोल रहे हैं कि ये माना जाता है कि जो दो पैरों वाले जो जा-, डायनासोर थे कोई छोटे जानवर या तो कोई छोटे पंख वाली चिड़िया बन गई है। ओके, आगे भी देखो क्या है यहाँ पे आपको the stages of evolution of animals, मतलब बच्चों कि जो जानवरों के अंदर जो Evolution और जो बदलाव होता है उनके पड़ाव क्या है। देखो, we have learned in the very in the previous lesson that life on earth began with unicellular organisms known as protozoa. क्या बोल रहे हैं कि हमने पिछले चैप्टर में सीखा है, पिछले वाले लेसन में सीखा है कि हमारे पृथ्वी पर जब जीवन शुरू हुआ वो पहला कौन सा जीव था, वो था यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, मतलब एक सेल वाला ऑर्गेनिज्म जिसका नाम था प्रोटोजोआ। ये पृथ्वी का सबसे पहला जीव था। ओके, ये हमने थर्ड चैप्टर में पढ़ा था। ओके बच्चों, आगे क्या देखो, these unicellular organisms, uh, gave rise to multicellular living things. क्या बोले कि ये जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है ना, जो एक सेल वाले ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म है, इनसे और कई मल्टीसेलुलर लिविंग थिंग्स बने, मतलब कि जो ज्यादा सेल वाली ऑर्गेनिज्म रहते, जो लिविंग थिंग्स रहते हैं जीव, वो बने। The multicellular organisms evolve gradually and various classes of plants and animals came into being. क्या बोल रहे हैं कि जो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स थे वो इवॉल्व हुए, मतलब वो विकसित हुए और उनसे अलग-अलग पेड़ और जानवर बने। ठीक है, देखो आपको दिखाता हूं मैं, ये देखो यहाँ पे आप देख रहे हो ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, हमारी पृथ्वी का सबसे पहला जीव, इससे ही इवॉल्व होके पेड़ और जानवर आगे जाकर बने। ओके, विकसित होकर। अब आगे क्या देखो, the following are the stages of evolution of animals. क्या बोल रहे हैं कि ये जो सारे आपको दिखाए गए हैं, ये सारे जो जानवरों के अंदर बदलाव होते हैं उनके ये पड़ाव है। ये देखो यहाँ पे आपको दिए गए, पहले इनवर्टिब्रेट है, फिर वर्टिब्रेट्स है। देखो यहाँ पे भी आपको क्या बता रहे हैं, पहले क्या इनवर्टिब्रेट्स। इनवर्टिब्रेट्स क्या होते हैं बच्चे, देखो animals without a backbone are called invertebrates. For example snail. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि ऐसा जानवर जिसकी रीढ़ की हड्डी नहीं होती है ना, उसको हम बोलते हैं इनवर्टिब्रेट। जैसे कि आपको उदाहरण दिया गया है यहाँ पे स्नेल, जो स्नेल होते हैं ना बच्चों, इनकी रीढ़ की हड्डी नहीं होती है। ओके, उसको हम बोलते हैं इनवर्टिब्रेट। आपको याद रखना है कि जिसकी बैकबोन या बोलते हैं जिसकी रीढ़ की हड्डी नहीं रहती है वो इनवर्टिब्रेट होते हैं। वर्टिब्रेट कौन होते हैं?
देखो वर्टिब्रेट कौन होते हैं? Animals which have a backbone are called vertebrates. मतलब ऐसा जानवर जिसकी रीढ़ की हड्डी होती है उसको हम वर्टिब्रेट बोलते हैं। Look at the ones given below. क्या बोले कि नीचे देखो जो दिए गए हैं ये सारे वर्टिब्रेट्स हैं जिनके रीढ़ की हड्डी होती है। पहला क्या देखो, एक्वेटिक एनिमल्स, मतलब एक्वेटिक एनिमल मतलब क्या, पानी में रहने वाला जानवर। एग्जाम्पल क्या है, फिश मतलब मछली। उसके बाद क्या देखो, एम्फीबियंस। एम्फीबियंस कौन होते हैं बच्चों? एम्फीबियन देखो क्या होते हैं, animals which live in water and also on land, for example a frog. क्या बोल रहे हैं, एम्फीबियंस वो होते हैं जो पानी और जमीन दोनों पर रहते हो। तो देखो एक मेंढक जो है, मालूम है ना आपको, पानी के अंदर भी रहता है और जमीन पे भी रहता है, तो इसको हम बोलते हैं क्या, एम्फीबियंस। अभी चलो आगे देखते हैं। देखो अगले पेज पे आपको क्या है यहाँ पे, रेप्टाइल्स। रेप्टाइल्स क्या होते हैं बच्चों? देखो यहाँ पे आपको है animals which crawl, for example a snake. मतलब बच्चों क्रॉल मतलब क्या, रेंगना, मतलब कि एक ऐसा जानवर जो रेंगता हो उसको हम बोलते हैं रेप्टाइल्स। आपको उदाहरण के तौर पे दिया गया है स्नेक मतलब सांप, एक जो सांप रहता है ना वो रेंगता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, रेप्टाइल बोलते हैं। ओके, आगे क्या है देखो अभी आपको मैमल्स। मैमल्स क्या होते हैं, एग्जाम्पल देखो आपको दिया है अ काउ, मतलब एक जो गाय रहती है ना वो मैमल रहती है। बच्चों देखो जो जानवर बच्चा देता है ना उसे हम मैमल बोलते हैं। ओके, अब देखो आगे क्या आपको मैमल्स। अब देखो इसके बारे में क्या दिया गया है, mammals are the most evolved animals among vertebrates. क्या बोल रहे हैं कि जो मैमल है ना वो सबसे ज्यादा विकसित जानवर है वर्टिब्रेट्स में। वर्टिब्रेट्स क्या होते हैं बच्चों, जिनकी रीढ़ की हड्डी होती है। ओके, आगे क्या है, the following are the characteristic of the most of the mammals. क्या बोल रहे हैं कि ये जो सारे आपको यहाँ पे दिए गए सारे मैमल्स की खासियत है, कैरेक्टरिस्टिक है। पहला क्या है, growth of the body in the mother's womb for some time before birth. क्या बोल रहे हैं कि जो बच्चा रहता है वो जो माँ का जो पेट रहता है उसमें ही विकसित हो जाता है पैदा होने से पहले, हाथ पैर ये सब आ जाता है, ठीक है, उसे हम मैमल बोलते हैं। सेकंड क्या है और सेकंड खासियत क्या है, the baby is fed on mother's milk for some time after birth. क्या बोल रहे हैं कि जो बच्चा रहता है ना जब भी वो पैदा होता है तो उसको क्या किया जाता है, जो माँ का दूध रहता है ना वो पीकर जन्म के कुछ समय बाद तक रहता है, ठीक है। आपने देखा होगा गाय का बच, बच, बच्चा जो रहता है या तो बकरी का बच्चा रहता है, सारे मैमल्स है, वो पैदा होने के बाद कुछ टाइम तक वो अपनी माँ का दूध पीते हैं। ओके, आगे क्या है देखो अभी आपको, the platypus and some species of ant eater are exception to this. क्या बोल रहे हैं, जो प्लेटिपस होते हैं ना, देखो ये प्लेटिपस है, और जो एंट ईटर होते हैं, देखो ये एंट ईटर है, बोले ये एक एक्सेप्शन है, मतलब इनको छोड़कर इनकी ये भी मैमल्स है लेकिन ये अलग तरीके होते, के होते हैं। कैसे बच्चों, देखो ये क्या करते हैं आपको बता दें, देखो they they are considered mammals because even though they lay eggs they suckle their young ones.
सकल मतलब बच्चों क्या होता है, मतलब दूध पिलाना। क्या बोल रहे हैं कि भले से ये अपने, ये दोनों जो है ना, ये प्लेटिपस, देखो ये प्लेटिपस और ये एंट ईटर, ये भले से अंडा देते हैं लेकिन जो अंडे से बच्चे निकलते हैं उनको ये दूध पिलाते हैं खुद का, तो इसके लिए इनको मैमल की गिनती होती है, इन, इनकी मैमल्स में होती है, लेकिन ये बच्चा नहीं देते, ये अंडा देते हैं। ओके, ये आपको याद रखना है। अगर आपको ऐसा क्वेश्चन आया कि ऐसा मैमल बताओ जो अंडे देता है, अंडे देता है और दूध भी पिलाता है अपने बच्चों को, तो आपको क्या लिखना है, एंट ईटर और क्या है, प्लेटिपस। ठीक है, आगे क्या है देखो अभी आपको एप्स। एप्स क्या होते हैं देखो, apes are somewhat like humans in appearance. क्या बोल रहे हैं, जो एप्स होते हैं ना वो इंसान के जैसे दिखने में होते हैं। ओके, जो आपको बताया ना, जो इंसान लोग पहले बंदर जैसे थे ना, तो वही एप्स आगे जाके एप्स बनते हैं, जो जिनका हाथ पैर सब रहते हैं इंसान जैसे, लेकिन वो थोड़ा उनकी बंदर जैसे ही शक्ल ये सब रहती है उनकी, एकदम इंसान नहीं बने रहते हैं। ओके, आगे क्या है, they mostly lived on trees. क्या बोल रहे हैं कि वो ज़्यादातर पेड़ों पे रहते थे। ठीक है, दो species of apes which continue to live on their trees retain, retain their original ape like form. क्या बोल रहे हैं कि जो एप्स थे पे-, जो पेड़ों पे ही रह रहे थे, तो वो एप के एप ही रहे, वो इंसान नहीं बन पाए, वो वैसे के वैसे ही रहे। However, in grasslands, some ape species were forced to move around the ground. क्या बोल रहे हैं, क्या बोले, लेकिन जो, अ, एप ग्रासलैंड मतलब जो घास फूस वाला इलाका रहता था ना, वहां पे रहते थे, तो उनको वहां से निकलकर जमीन की तरफ जाना पड़ा, जहां पे स-, एकदम साफ ग्राउंड रहे, जमीन रहे। क्यों बच्चों, क्योंकि देखो वहां पे ज्यादा पेड़ ये सब नहीं थे और उनको कैसा, अ, जानवरों का शिकार उकार बन सकते थे, शेर ये सब का, तो उनको वहां से निकल के एक खुले मैदान में आना पड़ा जहाँ पे घास फूस ज्यादा नहीं रहे। These species evolved gradually and in time gave rise to the human species. और क्या बोल रहे हैं कि ये जो प्रजाति है एप की, ये इवॉल्व हुई, ये विकसित हुई और कुछ समय बाद इनसे इंसान बने, ये विकसित होकर इंसान बन गए। This happened first on the African continent. क्या बोले कि ये सबसे पहले अफ्रीकन कॉन्टिनेंट पे हुआ। ठीक है, सबसे पहला इंसान अफ्रीकन कॉन्टिनेंट पे इवॉल्व होके बना। The first human species is called primitive man. और क्या बोले, जो इंसान की सबसे पहली प्रजाति थी उसे हम क्या बोलते थे, प्रिमिटिव मैन बोलते थे। ओके, आगे क्या है, primitive means the first. In the next lesson we shall learn more about the evolution of the human species. क्या बोले, देखो प्रिमिटिव मीन्स क्या होता है, द फर्स्ट मतलब कि पहला। इसके लिए हम जो सबसे पहला इंसान की जो सबसे पहले प्रजाति थी इसके लिए उन्हें प्रिमिटिव बोला जाता था, प्रिमिटिव मैन। आगे क्या बोले कि अभी अगले लेसन में, अगले चैप्टर में हम इ-, अ, जो इंसान का विकास है, जैसे एप से इंसान बने, उसके बारे में हम और डिटेल में और अच्छे से पढ़ने वाले हैं। ओके, तो बच्चों यहाँ पे देखोगे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। इसका जो क्वेश्चन आंसर है ना, आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहां से आप देख लो। ओके, और आप इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ लो और रिवाइज कर लो। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.